नमो नमः साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल HP SANSKRIT में। साथियों, जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक बार फिर से मैं आपके लिए प्रश्न पत्र विधा से जो अभी दो दिन पहले ही रविवार को परीक्षा हुई थी, Panchayat auditor से संबंधित post code 760 से संबंधित परीक्षा हुई थी मॉर्निंग शिफ्ट में। तो साथियों, उससे संबंधित कर्मचारी आयोग ने कर्मचारी आयोग जो हमीरपुर है, इन्होंने ऑफिशियली answer key डाल दी है। तो यदि आपको उसमें संशय है तो आपको उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो उसकी विधि भी मैं आपको साथियों बताऊंगा, लेकिन इससे पहले हम एक सीरीज़ जो है उसकी हल करके देख, पूरी सीरीज़ जो है हल कर लेते हैं। साथ ही कुछ प्रश्न ऐसे हैं उनके वहाँ पे आंसर जो हैं गलत दिए हैं, तो उन्हें भी हम साथ में सही करने का प्रयास करेंगे। तो समय न गवाते हुए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। साथियों, इस प्रश्न पत्र में मैं सी सी सीरीज़ को साथियों मैं हल करने का प्रयास कर रहा हूं। तो चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। साथियों, जो ऑफिशियली answer key में प्रश्न पहला ही है जो कि गलत उसका उत्तर उन्होंने वहाँ पे बताया है। तो पहले प्रश्न का देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके प्रसाद पर्यंत मुख्यमंत्री अपना पद जो है धारण करते हैं? तो साथियों, गवर्नर के प्रसाद पर्यंत ही मुख्यमंत्री जो है अपने पद को धारण करते हैं। तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा, सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। लेकिन जो ऑफिशियली answer key आई है उसमें जो है डेल्टा ऑप्शन इसका सही दिया है, इसमें से कोई भी नहीं। तो साथियों, वहाँ पे यह प्रश्न आप चैलेंज कर सकते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या दो की तरफ। इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य विधानसभा में सबसे कम सीटें हैं? तो साथियों, सिक्किम ऐसा एक राज्य है जिसमें सबसे कम है, इन सब में अड़तीस जो हैं इसकी कुल राज्य विधानसभा की सीटें हैं। तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या तीन है, इसमें पूछा गया है मुख्य चुनाव आयुक्त की पदावधि कितने वर्ष होती है? तो साथियों, मुख्य चुनाव आयुक्त की पदावधि जो होती है छः वर्ष होती है। तो यहाँ पर उसका ऑप्शन सही नहीं दिया है, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। चलते हैं प्रश्न संख्या चार की तरफ। इसमें पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय अर्थव्यवस्था की प्राथमिक क्षेत्र में आता है? तो साथियों, भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में आने वाला जो है जो है वो वानिकी है, जैसा मैंने वीडियो में भी बताया था। तो उसका ऑफिशियल answer key में भी ए ऑप्शन जो है सही है। प्रश्न संख्या चार है, प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान किस क्षेत्र की सर्वाधिक योजना लागत थी? तो साथियों, कृषि की थी, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। answer key में भी ए ही ऑप्शन बताया गया है। अब चलते हैं प्रश्न संख्या छः की तरफ। इसमें पूछा गया है, रजत क्रांति किसके उत्पादन से संबंधित है? तो साथियों, सिल्वर रेवोल्यूशन जो है अंडे से संबंधित है, एग से संबंधित है। तो इसका A option, delta option, D option जो है इसका सही रहेगा। answer key में भी इसका डी ऑप्शन ही बताया गया है। चलते हैं प्रश्न संख्या सात की तरफ। इसमें पूछा गया भारतीय स्टेट बैंक को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो साथियों, एसबीआई को पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। तो डेल्टा बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा, बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या आठ है, इसमें पूछा गया है किस वर्ष को महान विभाजन का वर्ष कहा गया है? तो साथियों 1921 को कहा गया है। जनसंख्या से संबंधित था, इसलिए इस नाम को दिया गया था, तो इसका सी ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या नौ है, इसमें पूछा गया था निम्नलिखित में से किसके द्वारा रैबीज होता है? तो साथियों रैबीज एक विषाणु है, वायरस है, तो इसका सी ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या दस है, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किसमें क्विनिन निष्क-, निष्कर्षित होता है? तो साथियों इनमें से किसी में भी नहीं होता है, तो इसका डी ऑप्शन सही रहेगा, नन ऑफ these. प्रश्न संख्या ग्यारह है, प्रश्न संख्या ग्यारह में पूछा गया है किस खाद्य फसल में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन, प्रोटीन पाया जाता है? तो साथियों वह सोयाबीन में ही पाया जाता है, तो इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। answer key में भी यही बताया गया है। अगले प्रश्न है, बेकरी में ब्रेड बनाने में ईस्ट का प्रयोग होता है क्योंकि वह ब्रेड को गर्म भी रखता है और साथ ही स्पंजी भी बनाता है, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या तेरह है, इसमें पूछा गया है पांडा किसके समान कुल का होता है? तो साथियों भालू के समान होता है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौदह है, इसमें पूछा गया है संजीवों की मूल संरचना और कार्यात्मक इकाई है, तो साथियों वो सेल है, कोशिका है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पंद्रह है, इसमें पूछा गया है दांत और हड्डियों में मजबूती और कठोरता किससे आती है? तो साथियों वो इन्होंने कैल्शियम कहा है, कैल्शियम के द्वारा आती है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। लेकिन यदि, यदि आप टूथपेस्ट इत्यादि देखेंगे तो वहाँ पे फ्लोरिन की मात्रा ज़्यादा रखी गई होती है, तो जो कि कर्मचारी आयोग ने जो इसका सही ऑप्शन दिया है ए ऑप्शन दिया है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या सोलह की तरफ, इसमें पूछा गया है जंतुओं की खुराक में क्या सम्मिलित होता है? तो जंतुओं की खुराक में जो सम्मिलित होता है वो उसे सेलुलोज कहा जाता है। यह आंसर पहले ही सही था। प्रश्न संख्या सत्रह, इसमें पूछा गया शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का कार्य है, तो शरीर में श्वेत रक्त कोशिकाओं का कार्य जो है शरीर के, शरीर को रोगों से सुरक्षा प्रदान करना, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या अट्ठारह, इसमें पूछा गया है मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? तो अरोटा है, अर्थात महाधमनी के नाम से उसे जाना जाता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। और आगे चलते हैं प्रश्न संख्या उन्नीस की तरफ, इसमें पूछा गया है मानव शरीर में उत्सर्जन का कार्य कौन करता है? तो साथियों उत्सर्जन का कार्य जो है यह किडनी करती है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या बीस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किसकी कमी से गोइट्री होता है? तो साथियों गोइट्री जो होता है इनमें से किसी के द्वारा भी नहीं होता है, तो आयरन की मूल रूप से तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही दिया है इन्होंने। लेकिन गोइट्री जो माना गया घेंघा रोग के नाम से भी इसे जाना जाता है, तो आयोडीन की कमी से इसे माना जाता है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या इक्कीस, इसमें पूछा गया है कौन से द्रव्य की बाष्प दर सबसे अधिक होती है? तो सबसे ज़्यादा बाष्प दर जो इन्होंने बताई है कर्मचारी आयोग के द्वारा, तो अल्कोहल को कहा है साथियों। लेकिन पेट्रोल सबसे जल्दी आपको पता ही सबसे जल्दी बाष्पित होता है। लेकिन अब आप इसको यदि आप, अभी मैं आपको बता देता हूँ साथियों, यदि आप किसी भी प्रश्न पत्र को, किसी क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो आप उससे संबंधित कर्मचारी आयोग को जैसे कि आपके पास इस विषय से संबंधित कोई ऑफिस, जैसे जैसे N N C R T की बुक्स इत्यादि कोई बुक्स होंगी, तो यदि आपके सिलेबस की कोई बुक होगी साथियों, तो उससे आप इससे संदर्भ में जैसे आप उन्हें उस चीज़ का फ़ोटो स्टेट करेंगे और उसको अपने रोल नंबर के साथ, जो आपका रोल नंबर है और सीरीज़ है उसका क्वेश्चन नंबर लिख करके कर्मचारी आयोग को डाक के द्वारा आप उसे भेज सकते हैं। और साथियों यह काम आपने करना है दो नवंबर से पहले पहले, क्योंकि दो नवंबर इसकी आखिरी तिथि इन्होंने रखी है शाम पाँच बजे से पहले। यदि आपने इसे जमा करवा दिया तो आपका यह प्रश्न पत्र, यदि यदि आपका आंसर जो है वैलिड हुआ तो आपके इस आंसर को मान लिया जाएगा और जो असली आंसर की आएगी, जब आंसर रिजल्ट आता है तो उस समय में वो असली आंसर की निकालते हैं साथियों, तो उस समय में आपका वो सही उत्तर माना जाएगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 22 की तरफ। प्रश्न संख्या 22 में पूछा गया है, पैराबैंगनी किरणों का जल उपचारक में किस रूप में प्रयोग होता है? तो साथियों बी संक्रामक के रूप में होता है, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 23 है, इसमें पूछा गया है ब्लैक बोर्ड या श्यामपट रंग में काला क्यों दिखा जाता है? क्योंकि इसका सही उत्तर है साथियों डेल्टा ऑप्शन है, क्योंकि वह सभी रंगों को सोखता है, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 24, इसमें पूछा गया है विद्युत बल्ब के अंदर क्या भरा होता है? के ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर हैं। तो साथियों विद्युत बल्ब के अंदर जो भरा होता है आर्गन भरा होता है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 25 की तरफ। इसमें पूछा गया है जल का क्वथनांक किस पर निर्भर करता है? तो साथियों जल का क्वथनांक जो वायुमंडलीय दाब अर्थात एटमॉस्फेयर प्रेशर के ऊपर डिपेंड करता है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 26 है, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रेडियो सक्रिय नहीं है? तो साथियों वो जैक्रोनियम है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सत्ताईस की तरफ। इसमें पूछा गया है लोहे में, लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो साथियों उसे कहते हैं ग्लेवेनो, ग्लेवेनाइजेशन, ग्लेवेनाइजेशन, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 28 है, इसमें पूछा गया है कोका कोला का खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? तो साथियों वो होता है फास्फोरस अम्ल के द्वारा, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 29 है, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी हिमाचल प्रदेश की सुदूर पर्वत श्रृंखला है? तो साथियों सुदूर पर्वत श्रृंखला जो इसमें से है यह जास्कर पर्वत श्रृंखला है, जो किन्नौर इत्यादि की तरफ को पड़ती है, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 30 है, इसमें पूछा गया है कालिदास ने किसका देवात्मा के रूप में वर्णन किया है? तो साथियों कालिदास ने जो है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, यह उन्होंने हिमालय के लिए कहा था, उनका एक किरातार्जुनीयम एक किरातार्जुनीयम के नाम से एक उनका लिखा गया एक ग्रंथ है, उसमें कहा, उसके अंतर्गत उन्होंने इसके विषय में कहा है। प्रश्न संख्या इकतीस को देखें, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा जिला नए हिमाचल का भाग है? तो नए हिमाचल जो बना था उन्नीस सौ छियासठ में बना था साथियों। तो यदि आप यहाँ पर देखेंगे तो ये सभी जिले जो उन्नीस सौ छियासठ के बाद ही बने थे, तो नए हिमाचल के अंतर्गत ही आए सभी, तो ये सभी ऑप्शन इसका सही रहेगा, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या बत्तीस है, इसमें पूछा गया है चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस झील को लोहा लोहित्य सरोवर कहा है? तो लोहित्य सरोवर ने चंद्रताल को कहा है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या तैंतीस है, इसमें पूछा गया है हारला हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो ब्यास की सहायक नदी है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौंतीस है, इसमें पूछा गया है धार झंझियार का किला किसने बनवाया था? तो राजा संसार चंद्र ने बनवाया था, सी ऑप्शन इसका सही है। चलते हैं प्रश्न संख्या पैंतीस की तरफ, इसमें पूछा गया है गोरखाओं के विरुद्ध हिंडूर और कहलूर के सरदारों के बीच संधि की स्थापना किस ब्रिटिशर महान आ, किस ब्रिटिशर ने महान भूमिका निभाई थी? तो साथियों वह थे डेविन ऑक्टरलोनी, तो ऑक्टरलोनी जो है ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अभी चलते हैं प्रश्न संख्या छत्तीस की तरफ, इसमें पूछा गया है चंबा के शासक किस शासक ने अपने राज्य में मूषकों की हत्या पर रोक लगाई थी? तो साथियों इसका सही ऑप्शन यहाँ पे रहेगा डेल्टा ऑप्शन, राजा मुशान चंद जो थे, मुशान जो थे इसके सही ऑप्शन था, तो यहाँ पर नहीं था, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सैंतीस है, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सुप्रसिद्ध गुफा मंदिर द्योट सिद्ध है? तो साथियों वो हमीरपुर में पड़ता है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या अड़तीस को देखें, इसमें पूछा है निम्नलिखित में से किसके द्वारा जसवां राजसी राज्य की स्थापना हुई थी? तो साथियों वो पूरब चंद थे, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या उनतालीस है, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में कौन सा फूलों का त्यौहार होता है? तो उख्यांग होता है साथियों, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चालीस, हिमाचल में झरझा क्या है? तो वह एक लाहौल का दूसरा लोकप्रिय नाम है, लाहौल का झरझा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश के मंडी का एकमात्र आर्थिक खनिज कौन सा है? तो साथियों वो है रॉक साल्ट अर्थात सैंधव, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा, बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बतालीस की तरफ, इसमें पूछा है शिमला के अनाडेल के अनाडेल में किस वर्ष महारानी विक्टोरिया के सम्मान में वाइसरीगल नृत्य आयोजित हुआ था? तो साथियों वो हुआ था उन्नीस अठारह सौ उनतालीस को, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या तैंतालीस देखें, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर हिमालयन पर्वतीय राज्य क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय स्थित है? तो साथियों यह जो स्थित है शिमला में स्थित है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चवालीस है, इसमें पूछा है ब्रिटिश से शत्रुता और अशिष्टता रखने के कारण एकमात्र राजा कौन थे साथियों? वह थे बुशहर के शमशेर सिंह। तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या पैंतालीस है, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना था? तो हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश प्रदेश जो बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बना था। तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या छतालीस है, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में नया पुलिस स्टेशन महिला पुलिस स्टेशन खोला गया है? तो साथियों वो खुला है सोलन में भी खुल गया है, चंबा में भी और हमीरपुर में तो दो साल पहले खुल गया था। तो ऑल ऑफ these इसका सही ऑप्शन रहेगा, डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सैंतालीस देखें, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में प्रमुख बैंक उत्तरदायित्व किस बैंक को दिया गया है? तो साथियों हिमाचल प्रदेश में मूल रूप से पीएनबी, एसबीआई और यूको तीनों को दिया गया है। तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा, ये सभी। अब चलते हैं प्रश्न संख्या अड़तालीस की तरफ। प्रश्न संख्या अड़तालीस के अंतर्गत पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में अदरक विकास स्टेशनों की कुल संख्या कितनी है? तो अदरक विकास स्टेशनों की संख्या केवल एक है साथियों, तो ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या फोर्टी नाइन है, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर भेड़ प्रजनन केंद्र है? तो भेड़ प्रजनन केंद्र जो साथियों ज्यूरी में है, दिल्ली में जो है मछली मछली का मूल केंद्र सबसे बड़ा केंद्र है जो कि बिलासपुर में पड़ता है और इसका सही ऑप्शन रहेगा ए ऑप्शन फोर्टी नाइन का। क्वेश्चन नंबर पचास है, इसमें पूछा गया है किस देश ने हिमाचल प्रदेश वन पारिस्थितिक जलवायु शोधन परियोजना को बाह्य रूप से सहायता दी थी? तो साथियों सहायता जो ये की थी किसने की थी? तो ये की थी जर्मनी ने। तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या इक्यावन है, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में कुल कितने श्रम न्यायालय सह आयोगिक औद्योगिक अधिकरण स्थापित किए गए हैं? तो वह किए गए हैं केवल दो। तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या बावन देखें, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर चार मेगावाट की सौर परियोजना शुरू की गई है? तो जाहू ऐसी परियोजना है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या तिरपन की तरफ। इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? तो हिमाचल प्रदेश में पर्यटन विकास निगम की स्थापना जो हुई थी यह उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौवन देखें, इसमें पूछा है 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर कितनी थी? साथियों बहुत ही बयासी दशमलव आठ शून्य प्रतिशत, तो ए ऑप्शन बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या पचपन है, इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान है? तो साथियों वो बांदला में है, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। कमांद में साथियों आईआईटी है जो मंडी में पड़ता है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या छप्पन की तरफ। इसमें पूछा है हाल ही में कोरोना वायरस महामारी के बीच केंद्रीय मंत्रालय ने कितने वर्ष तक M P L A D कोष की अस्थायी रूप से स्थगित कर दिया? तो साथियों इसे स्थगित किया है इन्होंने केवल दो वर्ष के लिए, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या सत्तावन है, इसमें पूछा है हाल ही में कोविड नाइन्टीन से संबंधित निजी क्षेत्रों में एनजीओ और अंतर्राष्ट्रीय संस्थान अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के समन्वय बनाने के लिए भारत सरकार द्वारा गठित की गई समर्थ समर्थ समिति के अध्यक्ष कौन है? तो साथियों इस समर्थ समिति के अध्यक्ष जो है अमिताभ कांत को रखा है, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं आगे प्रश्न संख्या अट्ठावन की तरफ। इसमें पूछा है ब्रोक्स चिड़ियाघर, ब्रोकस चिड़ियाघर जो है जहां विश्व में पहली बार कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव बाघ पाया गया, किस देश में स्थित है? तो साथियों यह स्थित है यूएसए में, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 59 है, इसमें पूछा है ऑपरेशन संजीवनी के अंतर्गत भारत में हाल ही में किस देश को आवश्यक दवाइयाँ और दवाइयाँ और खाद्यान्न की आपूर्ति की है? तो साथियों यह की है इन्होंने मालदीव के लिए, तो इसका डी ऑप्शन जो है सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 59 की तरफ। इसमें पूछा गया है 59 में पूछा, 59 कंप्लीट हुआ, 60 में चलते हैं। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय खेल कार्यक्रम के कोंग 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 लियनियन और चेंग चेंग शुभाकर शुभकर प्रस्तुत किए गए? तो साथियों ऐसा किया गया था एशियन गेम्स के अंतर्गत, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 61 है, इसमें पूछा गया है किस आ, किस राज्य ने हाल ही में पढ़ने के आ, पढ़ने में अक्षम बच्चों के लिए विशेष पाठ्य पुस्तक तैयार करने की घोषणा की है? तो यह कार्य किया है उत्तर प्रदेश ने, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या बासठ की तरफ। इसमें पूछा है किस राज्य ने हाल ही में अपनी विधानसभा के लिए नए लोगों को नए लोगों अपनाया है, नए क्षमा करें प्रश्न फिर से एक बार देख लेते हैं। किस राज्य ने हाल ही में अपनी विधानसभा के लिए नया लोगो लोगो यहाँ प्रिंट नहीं है, यहाँ नया लोगो अपनाया है जिसे फोक जिसे फोक्सटेल ऑर्किड है, अर्थात फोकस फोक्सटेल ऑर्किड है, ऑर्किड कह सकते हैं, फोक्सटेल ऑर्किड है। तो साथियों ऐसा जो करने वाला अरुणाचल प्रदेश है, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 63 इसके अंतर्गत पूछा गया है किस भारतीय शहर ने हाल ही में नेशनल ट्रे, ट्रेडर्स कन्वेंशन अर्थात राष्ट्रीय व्यापारी सम्मेलन आयोजित किया? तो यह किया था दिल्ली ने किया था, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौंसठ देखें, डेनियल डे रोसी विश्व कप विजेता फुटबॉलर जिसने हाल ही में अपने रिटायरमेंट की घोषणा की है, तो ये किस देश से थे? तो यह थे इटली से, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या चौंसठ का बी ऑप्शन सही है।
प्रश्न संख्या पैंसठ, इसे देख लें। इसमें पूछा गया है ता, ताज़ा फ्लैगशिप जलवायु परिवर्तन पहला जल जीवन हरियाली मिशन भारत के किस राज्य की पहल है? तो साथियों ऐसा पहला राज्य जो है जो उसका नाम है बिहार, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सिक्सटी सिक्स की तरफ। इसमें पूछा गया है यदि अंग्रेजी की वर्णमाला का दूसरा आधा भाग उल्टे क्रम में लिखा जाए तो कौन सा अक्षर बाएँ से नौवें स्थान पर और दाएँ से नौवें स्थान पर होगा? तो ऐसा अक्षर जो आएगा दोनों सर तरफ से यदि आप देखेंगे तो यह अक्षर होगा ए, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा, डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा ए। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सतासठ की तरफ। इसमें पूछा गया है आ, कौन सी इनमें से अभिन्न संख्या है, अर्थात इन सबसे भिन्न है। तो यदि आप इस प्रश्न को हल करेंगे तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा, क्योंकि बाकी सभी में एक्स बाई एक का अंतर पड़ रहा है और इसमें यह नहीं आ रहा है, क्योंकि यह आगे से पीछे की तरफ को, बाकी सभी जो है पीछे से आगे की तरफ को थे। अब चलते हैं प्रश्न संख्या सिक्सटी एट की तरफ। इसमें पूछा गया है जैसे काष्ठ वृक्ष से संबंधित है वैसे ऊन किससे संबंधित है? तो साथियों ऊन जो संबंधित होती है तो आप सभी को पता है भेड़ से संबंधित होती है, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सिक्सटी नाइन देखें, इसमें पूछा है यदि किसी कोड को एक्स को सात, पी को नौ, जेड को छः, एम को पाँच, एल को तीन, डी को दो से दर्शाया जाए तो इसका क्या कोड बनेगा? तो यदि हम इस प्रश्न को देखेंगे हल करके तो इसका ए ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या सत्तर है, इसमें कहा है, प्रश्न संख्या सत्तर आपकी स्क्रीन पर, इसमें पूछा गया है यदि पेपर की स्याही, स्याही को पेन, पेन को गुलाब, गुलाब को चट्टान, चट्टान को प्रेम, प्रेम को अश्रु कहा जाए तो एक प्रेमिका और प्रेम प्रेमी को पत्र लिखने के लिए क्या उपयोग करेगी? तो साथियों प्रेमिका जो है पत्र लिखने के लिए इसमें गुलाब का प्रयोग करेगी इस प्रश्न के अनुसार, क्योंकि यहाँ ऊपर कहा है पेन को गुलाब, तो पेन से ही पे लिखा जाएगा तो गुलाब ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या इकहत्तर को देखें, इसमें एक संख्या दी है, इसमें कहा है निम्न संख्या श्रृंखला में कितने सात हैं जिनके पीछे चार है किंतु आठ नहीं है। तो यदि आप इस श्रृंखला को देखेंगे तो इसमें सही ऑप्शन तीन रहेगा, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या बहत्तर देखें, इसमें एक संख्या दी गई है, इसमें कहा है इन संख्याओं के जो मध्य है उसको अवरोही क्रम में करके इसमें मध्य अक्षर को अवरोही क्रम में लिख करके जो मध्य पद आएगा उसका मध्य अक्षर क्या होगा। तो यदि आप इस प्रकार से देखेंगे तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए एक, क्योंकि इसमें आने वाली संख्या होगी सात सौ तेरह और सात सौ तेरह का मध्य शब्द कौन है तो एक है साथियों। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या तिहत्तर की तरफ। इसमें कहा है श्वेता और नेहा पचपन लड़कियों की कक्षा में ऊपर के क्रम से पंद्रहवें और बीसवें स्थान पर है, नीचे की ओर से कितने क्रम पर होंगी? तो साथियों पचपन संख्या है कुल, तो यदि आप देखेंगे नीचे की तरफ से तो इसका सही ऑप्शन जो आएगा डेल्टा आएगा इकतालीसवीं और छत्तीसवीं। अब चलते हैं प्रश्न संख्या चौहत्तर की तरफ। इसमें पूछा है, प्रश्न संख्या चौहत्तर के अंतर्गत पूछा गया है, किरण प्रीति से छोटी है किंतु सुलेखा से नहीं, सुमिता सुनीता प्रभा से लंबी है जो श्वेता से छोटी है, कौन सी सबसे कौन छोटी कौन सबसे छोटी है? तो यदि आप देखेंगे इस प्रकार से करके तो इसका सही ऑप्शन है डी, निर्धारित नहीं किया जा सकता है क्योंकि पूर्ण क्रम इसमें दिया ही नहीं है। प्रश्न संख्या पचहत्तर को देखें, इसमें श्रृंखला को हमने पूरा करना है। तो यदि आप देखेंगे तो इसमें सीटा ऑप्शन सही रहेगा एच जी आर. प्रश्न संख्या छिहत्तर देखें, प्रश्न संख्या छिहत्तर के अंतर्गत आने वाला सही आंसर रहेगा कमांड, डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सतहत्तर देखें, इसमें होगा बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा, इंसेंस्ड, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या सेवेंटी एट है, इसका सेवेंटी एट का सही है ईजे, तो इसका सीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन इसका सही ऑप्शन रहेगा सो एज, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एट्टी है, इसका सही रहेगा डी टू। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एट्टी वन, एट्टी वन के लिए यदि आप करेक्टली स्पेल देखेंगे तो एट्टी वन के लिए सी रहेगा, recruit requirement, R E Q U I R E M E N T requirement. आगे प्रश्न संख्या एट्टी टू, एट्टी टू के अंतर्गत ऑप्शन बी जो है सही रहेगा, G E N U I N E. आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एट्टी थ्री की तरफ। प्रश्न संख्या एट्टी थ्री में पूछा गया है सिनोनिम ऑफ, सिनोनिम पूछा है पैरामाउंट का, तो यदि आप देखेंगे इसका सही ऑप्शन रहेगा बी सुप्रीम। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एट्टी फोर की तरफ, इसका सही आंसर रहेगा नो एरर। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एट्टी सिक्स, इसमें पूछा गया है मुहावरे का अर्थ पूछा है घड़ी में तोला घड़ी में माशा, तो घड़ी में तोला घड़ी में माशा का सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा अस्थिर स्वभाव, अर्थात व्यक्ति जो है एक समय में किस स्वभाव का और दूसरे समय में अलग स्वभाव का होना। सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या एट्टी सेवन है, शुद्ध ढूंढना है इसमें, तो आपके सामने ऑप्शंस दिए हैं, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा कार्यक्रम। अब चलते हैं प्रश्न संख्या एट्टी एट की तरफ। इसमें पूछा है उच्छ्वास, तो उच्छ्वास के लिए यहाँ पे सही ऑप्शन जो रहेगा प्रश्न संख्या 88 के लिए पहला है उत प्लस श्वास। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 89, इसमें पंख का तत्सम पूछा गया है। पंख का जो तत्सम होगा वो होगा पक्ष, डी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 90 की तरफ चलते हैं। नब्बे के लिए पूछा है भंगी का स्त्री स्त्रीलिंग क्या होगा, तो भंगी के लिए स्त्रीलिंग होगा भंगिन।
प्रश्न संख्या 91 है, इसमें पूछा है मद माता का समास कौन सा है? मद माता में है तत्पुरुष, मद की माता। आगे आगे है अमर का भाववाचक क्या है? तो अमर का भाववाचक जो है साथियों वह है अमरत्व होना, तो इसका डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 93 है, इसमें पूछा गया है नगर की विशेषण का विशेषण है, नगर का विशेषण जो है यहाँ पर नागरिक है साथियों। प्रश्न संख्या 94 है, अनुज में उपसर्ग है, तो अनुज में जो उपसर्ग है तो आपको पता ही है, आ, आ, अनुज में जो उपसर्ग है तो वह है अनुपसर्ग, जो आरंभ में लगता है साथियों वही उपसर्ग होता है, प्रत्यय अंत में लगते हैं। अगला प्रश्न है गेरुआ में कौन सा प्रत्यय है? तो गेरुआ में प्रत्यय है उआ, तो इसका हिंदी के अनुसार उआ प्रत्यय है साथियों, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या आगे देखेंगे हम छियानवे, इसमें पूछा है जनगणना 2011 की कौन सी जनगणना थी? तो जनगणना 2011 में जो थी साथियों वह पंद्रहवीं जनगणना थी, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या नाइन्टी सेवन, इसमें पूछा है जनगणमन मूलतः किस भाषा में लिखा गया था? तो वह बंगाली भाषा में, बांग्ला भाषा में लिखा गया था, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या अट्ठानवे इसमें पूछा है संविधान का भाग तीन किससे संबंधित है? तो संविधान का भाग तीन जो है वह मौलिक अधिकारों से संबंधित है, तो बीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या निन्यानवे है, निन्यानवे प्रश्न में पूछा गया है निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत के नियंत्रण और महाभिलेखा नियुक्त किए जाते हैं? तो साथियों यह जो नियुक्त किए जाते हैं तो इसके अंतर्गत हम देखेंगे प्रश्न संख्या नौ में इन सभी से किसी में भी इसका उत्तर सही नहीं है, राष्ट्रपति के द्वारा रखे जाते हैं, तो इसका डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या सौ देखें, इसमें पूछा है किस वर्ष में आपदा प्रबंधन नियम लागू किया गया था? तो साथियों वो 2005 में लागू किया गया था, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या सौ की तरफ, तो इसमें पूछा गया है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो द्वितीय प्रशासनिक सुधार के अध्यक्ष जो थे वो थे वीरप्पा मोइली, तो बी और डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 102 देखें, इसमें पूछा है सर्वोत्तम मॉडले मॉडल में सर्वोत्तम का अर्थ क्या है? तो इसका सही उत्तर जो है सेवा उत्कृष्टता, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 103 की तरफ, इसमें पूछा गया है आ, किस प्रेसिडेंसी टाउन में भारत के प्रथम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की स्थापना की गई थी? तो साथियों वो पहले की गई थी मद्रास, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 104 है, इसमें पूछा है स्वीप, स्वीप के लिए यहाँ पे पूछा गया है इसकी कौन सी फुल फॉर्म होगी? तो यदि आप देखेंगे स्वीप की फुल फॉर्म तो इसका सही ऑप्शन रहेगा option A systematic border Education and electrician participation, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 105, 105 के अंतर्गत पूछा गया है कृषोन्नति योजना में कौन सी योजना शामिल है? कृषोन्नति योजना के अंतर्गत जो योजना शामिल है साथियों वह तीनों ही है यहाँ पर, तो इसका डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा, ये सभी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 106 की तरफ। इसमें पूछा है साहित्य अकादमी कितनी भाषाओं में पुरस्कार प्रकाशित करती है? तो साथियों यह पुरस्कार प्रकाशित करती है मूल रूप से चौबीस भाषाओं में, तो इसका डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 106 का, जैसे हमारी 22 भाषाएँ तो हमारी संवैधानिक भाषाएँ, लेकिन प्रकाश जो पुस्तकें प्रकाशित करने का साहित्य अकादमी करती है वो 24 में करती हैं, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 107 इसके अंदर पूछा है भारत में भारत में वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यू पी आई अर्थात होल सेल प्राइस इंडेक्स की गणना के लिए किस आधार वर्ष कौन सा है? इसका आधार वर्ष जो माना गया है साथियों 2011-12 था, तो इसका सीट ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 108 इसमें पूछा है भारत में किस स्थान पर चर्म निर्यात परिषद स्थित है? तो चर्म निर्यात परिषद जो है चेन्नई में स्थित है, डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 109 है, इसमें पूछा है स्टैंप स्टैंप इकट्ठा करने का शौक को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं फिलेटरी, फिलेटरी, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 110 है, इसमें पूछा गया है किस वर्ष में राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति शुरू हुई थी? तो राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति जो शुरू हुई थी 2013 में हुई थी, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 111 है, इसमें पूछा गया है भारत में किस स्थान पर ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी है? तो साथियों वह चेन्नई और गया दोनों स्थानों पर है, तो डेल्टा ऑप्शन सीट ऑप्शन सही रहेगा, बोथ ए एंड बी। प्रश्न संख्या 112 है, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम के अंतर्गत भारत में पढ़े भारत बढ़े भारत राष्ट्रव्यापी उप कार्यक्रम है? तो पढ़े भारत बढ़े भारत ये उप कार्यक्रम जो है यह एस एस ए के अंतर्गत सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत आता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। सर्व शिक्षा अभियान ये 2003 से 5 के बीच में अग्रसर हुआ था साथियों। प्रश्न संख्या 113 देख लें, इसके अंदर पूछा गया है भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जल विद्युत परियोजना है? तो साथियों पहली भारत की सबसे पहली 1902 में बनी थी शिव समुद्रम, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। और दूसरे स्थान पे बनी थी साथियों वह चंबा में बनी थी, तो इसके नाम आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं कौन सा स्थान था वो चंबा का, कौन से राजा थे, किस नाम पर था। प्रश्न संख्या 114 इसमें पूछा गया है राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है एक, तो साथियों यह एक नियामक और वैधानिक दोनों ही है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा, both A B and C. आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 115 इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के समक्ष प्रस्तुत किया जा किया जाना होता है? तो साथियों यह जो है आर्टिकल 112 के अंतर्गत किया जाता है, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 116 इसमें पूछा है कंपनी लॉ बोर्ड है, तो साथियों कंपनी लॉ बोर्ड जो है स्वतंत्र निकाय है और साथ में अर्ध न्यायिक निकाय भी है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा, बोथ ए एंड सी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 117 इसमें पूछा गया है अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत खाद्यान्न अभिज्ञात लाभार्थियों को दिया जाता है, तो इसके अंतर्गत दिया जाता है ये उच्च अनुदानित दर पर दिया जाता है, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 118 की तरफ, इसमें पूछा गया है आशा स्टैंड्स फॉर, तो आशा की फुल फॉर्म क्या है, तो वो है इसका सही ऑप्शन रहेगा ऑप्शन सी। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 119 इसमें पूछा गया है भारत सरकार ने किस वर्ष में हाउसिंग फॉर ऑल सबके लिए आवास कार्यक्रम योजना चलाई है, तो साथियों यह यह योजना जो चलाई है मूल रूप से 2022 तक के लक्ष्य रखा गया है, जिसमें इन्होंने सभी को घर प्रदान करवाना है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 120 इसमें पूछा गया है आ, किस अच्छा प्रश्न 120 में पूछा गया है वर्ष 2014 में भारत के राष्ट्र भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र की महासभा में कौन से सत्र में भारतीय शा, शासकीय प्रतिनिधि मंडल की अनुवाई की थी, तो साथियों यह अगुवाई इन्होंने की थी सिक्सटी नाइन्थ में, तो इसका डेल्टा ऑप्शन जो है सही रहेगा। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या 121 इसमें पूछा गया है आ, कौन सा देश चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारे में आधारभूत संरचना के सुधार के प्रयासों को सुदृढ़ करने का समर्थन किया है, तो साथियों ऐसा समर्थन जो किया है यह किया है जापान के द्वारा, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 122 इसमें पूछा गया है उच्च उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय की प्रधान बैठक कहाँ पर है, तो इसकी प्रधान बैठक जो है साथियों यह इलाहाबाद में है, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 123 देखें, इसमें पूछा गया है बाल श्रम अधिनियम के अनुसार किस वर्ष कितने वर्ष की कम आयु के बच्चे जोखिम जोखिम भरे व्यवसायों में आयोजन नियोजन जो है निषेध है, तो साथ ही चौदह वर्ष से कम वर्ष कम से बच्चों के लिए नहीं है। यह आर्टिकल के अंतर्गत भी आता है। आर्टिकल संख्या आप देख सकते हैं जो हमारा तीसरा जो तीसरा हमारा अधिकार है उसके अंतर्गत इसके संबंध में बताया गया है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 124 की तरफ। इसमें पूछा है लोकप्रिय विविध भारती सेवा दिन में कितने घंटे मनोरंजन करती है, तो साथियों लोक सेवा लोक सेवा विविध भारती जो है विविध भारती जो है वह मूल रूप से पंद्रह घंटे तक लोगों का मनोरंजन करती है, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 125 पूछा गया है लोक वित्त प्रबंधन व्यवसाय पहले किस नाम से जानी जाती थी? तो पहले इसका नाम जो था वो था केंद्रीय योजना निगरानी व्यवस्था, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 126 की तरफ। इसमें पूछा है सांसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत आदर्श ग्राम निम्नलिखित में से किस किसके केंद्र के रूप में सेवा प्रदान करता है? तो साथियों वो प्रदान करता है स्वास्थ्य सेवी, स्वच्छता और हरियाली तीनों से संबंधित, तो इसका डी ऑप्शन सही रहेगा, ये सभी। प्रश्न संख्या 127 इसमें पूछा गया है पंचायती राज संस्थानों की मध्यवर्ती सोपान कौन सा है? तो साथियों मध्यवर्ती सोपान जो है पंचायत समिति आती है इसमें, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 128 देख लें, इसमें पूछा गया है सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है एक, यह क्या है? तो सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो है यह एक सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। अब चलते हैं आगे प्रश्न संख्या 129 की तरफ। इसमें पूछा गया है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह पोर्ट भारत के किस स्थान में स्थित है? तो साथियों यह भारत के मूल रूप से भारत के महाराष्ट्र के अंतर्गत आने वाला यह है, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 130, इसमें पूछा गया है केंद्रीय जल आयोग की अध्यक्षता किस स्तर के अधिकारी करते हैं? तो साथियों ये करते हैं भारत सरकार के पदेन सचिव, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 131, इसमें पूछा गया है भारतीय कितने भारतीय कितने भारतीय राज्यों ने अभी तक राज्य अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की है? तो साथियों यहाँ पे राज्यों के विषय में पूछा गया है, तो इसका सही ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, पंद्रह राज्यों ने अभी तक यह कार्य किया है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 132, इसमें पूछा गया है, प्रश्न संख्या 132 के अंदर पूछा गया है किसी राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेता स्वेच्छित युवा संगठन को निम्नलिखित में से कितना नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो इसके अंतर्गत कहा जाए तो दो लाख तक दिया जाता है साथियों, तो डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या बत्तीस हो गया। प्रश्न संख्या 133 पूछा गया है भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान में भारत में कुल नौ केंद्र शासित प्रदेशों को माना गया है और बाद में जाकर के अब जो दो इकट्ठे हो गए हैं तो इकतीस अक्टूबर को इन्हें नौ नौ केंद्र शासित का दर्जा दे दिया गया था, लेकिन फरवरी में आकर के कुल केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ हो गई, दो दो केंद्र शासित प्रदेशों को जोड़ दिया गया था, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। answer key में साथियों इसका उत्तर सी बताया है, नौ बताया है। आप इस प्रश्न को चैलेंज कर सकते हैं। तो यदि आप किसी जीके भाग से देख रहे हैं तो आप कोई गवर्नमेंट साइट कोई भी देख सकते हैं, जैसे न्यूज़पेपर हो गए गवर्नमेंट, या कोई गवर्नमेंट साइट के ऊपर इसके विषय में कहा गया हो तो आप वहाँ से इसके विषय में कर्मचारी आयोग को लिखकर भेज सकते हैं तो आपका आंसर। और साथियों रोल नंबर जरूर लिखें अपना। कुछ अभ्यर्थी सोचते हैं कि किसी ने रिट डाल दी तो हम सभी का आंसर ठीक हो जाएगा, लेकिन साथियों यदि आप स्वयं करेंगे तो आपके लिए चांसेस थोड़े ज़्यादा रहते हैं। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 134 इसमें चलते हैं। इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वता क्रम निम्नतम स्थान पर है? तो निम्नतम स्थान पर जो पूर्वता क्रम की बात करें तो साथियों वह है मुख्य चुनाव आयुक्त, तो सीटा ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 136 देख लें, 135 देख लें, निम्नलिखित में से किसके निम्नलिखित में से किसके मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया? तो ये आपके सामने ऑप्शंस हैं। तो मरणोपरांत जो मिलने वाला है वो मिला था जेपी नारायण जी को मिला था इन सब में, तो इसका बीटा ऑप्शन जो है इसका सही रहेगा। आगे प्रश्न संख्या 136 है, इसमें पूछा गया है, प्रश्न संख्या 136 में पूछा गया है किस काल के दौरान हस्तनिर्मित हस्तनिर्मित मृत भांड का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था? तो वो था नवप्रस्तर काल, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 137 इसमें पूछा गया है वेदों को निम्नलिखित में किसमें विभाजित किया गया है? तो साथियों वेदों को जो है वेदों को संहिताओं के विषय में ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अर्थ अथर्ववेद संहिता के रूप में इन्हें चार भागों में विभाजित किया है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 138 है, इसमें पूछा है सूरसेन महाजनपद की राजधानी किस स्थान पर थी? तो सूरसेन महाजनपद की जो राजधानी थी साथियों तो वह थी मथुरा, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। आगे प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी संरक्षण में चौथी बौद्ध संगीत हुई थी? तो साथियों इसका सही ऑप्शन रहेगा कनिष्क, जो कि कश्मीर में हुई थी साथियों, तो डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 140 इसमें पूछा है सर्वाधिक प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक कौन था? तो वो थे मिनाल्डर, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ इकतालीस में पूछा अजंता चित्रकला किस काल की सर से संबंधित है? तो अजंता गुफाएं गुप्त काल से संबंधित है, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। जजिया कर किस स्था किस पर था? तो साथी जजिया कर जो था, जजिया कर के विषय में बात की जाए तो यह एक गैर मुस्लिम कर था, तो इसका बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 143 है, इसमें पूछा गया है, प्रश्न संख्या 143 के अनुसार पूछा है निम्नलिखित में से किसके द्वारा दक्षिणी दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना की गई थी? तो साथियों दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना जो की थी वो की थी हसन गंगू के द्वारा की गई थी और विजयनगर की हरिहर और बुक्का ने की थी 1336 ईस्वी में। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 144 इसमें पूछा गया है कौन सा संत कौन सा भक्ति संत शिवाजी का समकालिक था? तो शिवाजी के समकालिक संत जो तुकाराम थे साथियों, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा।
आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 145 की तरह इसमें पूछा गया है पानीपत का द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। अब चलते हैं प्रश्न संख्या 146 की तरफ, इसमें पूछा गया है शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? तो शेरशाह सूरी का जो वास्तविक नाम जो था साथियों, तो शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम फरीद था, तो इसका डेल्टा ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस की तरफ, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किसने गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया था? तो गुरुमुखी लिपि का आविष्कार जो किया था गुरु अंगद ने किया था, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 148 है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर 1916 में भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो महिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो हुई थी साथियों वो पूना में हुई थी, महाराष्ट्र के अंतर्गत पूना में हुई थी, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या one fifty nine, one forty nine है, इसमें पूछा गया है a gift to mono a gift to monotheist monotheist पुस्तक किसके द्वारा लिखी है? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा लिखी गई थी, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 150 इसमें पूछा गया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 में हुई थी साथियों, तो डेल्टा ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या एक सौ इक्यावन इसमें पूछा है कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे दूर स्थित है? तो सूर्य से सबसे दूर जो स्थित है ग्रह साथियों वो नेपच्यून है, तो इसका बीटा ऑप्शन सही रहेगा। प्लूटो जो है 2005 के बाद गणना में नहीं है। अब चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ बावन की तरफ, इसमें पूछा गया है स्लेट किस प्रकार की चट्टान है? तो साथियों स्लेट जो आती है वो कायांतरित चट्टान के अंतर्गत आती है, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 155 इसमें पूछा गया है सामान्यतः किस वायुमंडलीय स्तर में सभी प्रकार की मौसमी घटनाएँ होती हैं? तो मौसमी घटनाएँ जितनी भी होती हैं साथियों वो क्षोभ मंडल के अंतर्गत आती हैं, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ चौवन है, इसमें पूछा है टाइफून किस क्षेत्र का है? तो ये चीन में टाइफून जो है चक्रवात आता है, टाइफून चीन में आता है, तो ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 155 है, इसमें पूछा गया है डाउन्स घास भूमि किस स्थान पर है? तो साथियों ऑस्ट्रेलिया में पड़ती है, तो डेल्टा ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या एक सौ छप्पन देखें, इसमें पूछा गया है उच्च अक्षांश में उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर बहने वाली समुद्री धाराओं को क्या कहते हैं? तो उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की तरफ बहने वाली धाराओं को शीत धाराओं के नाम से जाना जाता है, तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ सत्तावन देखें, इसमें पूछा गया है उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी कौन थे? तो उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी जो थे वो रेड इंडियन थे, तो इसका सी ऑप्शन जो है सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ अठासठ देखें, एक सौ अट्ठावन देखें, इसमें पूछा है निम्नलिखित में से किसका नाम जकार्ता है? तो वो है बाटाविया का, तो इसका ए ऑप्शन जो है 58 का ए ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 159 की तरफ, तो 159 में पूछा गया है हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो हैदराबाद जो है मुंसी नदी के किनारे है, तो ए ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 160 देखें, इसमें पूछा निम्नलिखित में से कौन सा रेशा युक्त फसल है? तो रेशा युक्त जो है सन होती है साथियों, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा।
प्रश्न संख्या एक सौ इकसठ है, इसमें पूछा है कौन सा अधात्विक खनिज है? तो मैग्नीशियम जो है अधात्विक खनिज है, बाकी सभी जो है धात्विक के अंतर्गत आने वाले हैं। प्रश्न संख्या एक सौ बासठ देखिए, इसमें पूछा गया है बरौनी आयरन रिफाइनरी किस स्थान में है? तो बरौनी बरौनी आयरन रिफाइनरी जो है साथियों यह बिहार के अंतर्गत है और सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी जो है साथियों तो वह गुजरात के अंतर्गत आती है, सबसे बड़ी है वो। प्रश्न संख्या एक सौ तिरसठ देखें, इसमें पूछा गया है दक्षिणी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दक्षिणी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जो है वह हुबली है साथियों, तो इसका डेल्टा ऑप्शन सही है। प्रश्न संख्या एक सौ चौंसठ देखें, इसमें पूछा गया है सिमलीपाल सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व जो है किस राज्य में स्थित है? तो साथियों सिमलीपाल जो है यह उड़ीसा के अंतर्गत है, तो सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ देखें, एक सौ पैंसठ देखिए पहले, एक सौ पैंसठ में पूछा गया है किस वर्ष दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को यूनेस्को ने विश्व विरासत धरोहर के अंतर्गत शामिल किया? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में किया था, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ की तरफ। प्रश्न संख्या एक सौ छियासठ के अंतर्गत पूछा गया है किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा दिल्ली को भारत के राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र का दर्जा दिया गया था? तो साथियों यह संवैधानिक संशोधन अधिनियम जो था उसकी संख्या थी सिक्सटी नाइन्थ, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या एक सौ सतासठ देखिए, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक बुला सकता है? तो साथियों दोनों सदनों की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति बुला सकता है, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 168 में पूछा गया है कौन लोकसभा की अवधि समाप्त होने से पहले अपने विसर्जन की अनुशंसा कर सकता है? तो साथियों ऐसा करने वाले जो हैं वो प्रधानमंत्री हैं, तो इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न संख्या 169 में पूछा गया है संसद का कौन सा सत्र सबसे छोटा होता है? तो साथियों वो शीतकालीन सत्र होता है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सत्तर, जो कि एक सौ सत्तर जो लास्ट प्रश्न है, इसमें पूछा गया है संसद द्वारा अब तक कितने सर्वोच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों पर महाभियोग लगाया गया है? तो साथियों अभी तक किसी भी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के ऊपर महाभियोग नहीं लगा है, तो शून्य इसका ऑप्शन सही रहेगा, डी ऑप्शन सही रहेगा। तो साथियों इस प्रकार से आज हमने जो कि परीक्षा post code 760 से संबंधित Panchayat auditor से संबंधित परीक्षा हुई थी रविवार को, उससे संबंधित सी सीरीज़ को अभी हमने हल किया। तो साथियों मूल रूप से इस सीरीज़ में तीन प्रश्न गलत पाए गए, आप उससे संबंधित जो है रिट कर सकते हैं और यदि आप करना चाहते हैं तो आप उनसे संबंधित फोटो स्टेट कॉपी उस चीज़ की जो इसका आपको सही आंसर लग रहा है उसको देख सकते हैं। और कब तक, तो साथियों उसके लिए डेट रखी है दो नवंबर 2020 से पहले शाम पाँच बजे से पहले आपने इस संदर्भ में जमा करवाना है, तभी आपका प्रश्न जो है मान्य होगा। तो साथियों इस भाग में इतना ही, मिलते हैं अगले भाग में अन्य प्रश्न पत्र के साथ। तब तक के लिए नमो नमः साथियों।